नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल Garud Dharmarth पर। दोस्तों, अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि 21 अगस्त 2024 के दिन भाद्रपद महीने का बुधवार द्वितीया तिथि पड़ रही है। इसीलिए दोस्तों, इस दिन का महत्व बहुत ही ज्यादा बड़ा होता है और इस दिन आप लोगों को पांच गेहूं के दाने वाला उपाय जरूर करना चाहिए, जो कि पंडित जी ने अपनी कथा में बताया हुआ है। तो दोस्तों, इस उपाय को आपको कैसे करना है, कब करना है, कहां पर करना और उपाय को करते समय आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना है, ये सारी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे। तो चलिए दोस्तों, उपाय को शुरू करते हैं। देखिए, ये दिन इतना खास होता है, इतना महत्वपूर्ण होता है। देखा गया है कभी-कभी बड़े-बड़े पूजा पाठ अनुष्ठान से जो मनोकामना पूर्ण नहीं होती है, वह भाद्रपद महीने का बुधवार द्वितीया तिथि के दिन एक छोटे से उपाय करने से ही आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाती। और बहुत सारे लोगों ने इस उपाय को किया भी है और उनको इस उपाय को करने का फल भी जरूर मिला है। यदि आप लोग भी इस उपाय को बुधवार द्वितीया तिथि के दिन करना चाहते हैं तो आप इस उपाय को पहले अच्छे से समझ लेना, सुन लेना, उसके पश्चात करना, आपको इस उपाय का फल जरूर मिलेगा। और इस उपाय को करने से आपके घर में चाहे किसी भी प्रकार की दुख और समस्या क्यों ना चल रही हो, आपको उसका कारण भी नहीं पता है कि यह समस्या किस कारण से चल रही है। उसका कुछ भी कारण हो सकता है, जैसे पितृदोष हो सकता है या किसी भी तरह का मंगल दोष भी हो सकता है, और भी बहुत तरह के दोष होते हैं, कुछ भी हो सकता है। पर आपको इस उपाय को करने के लिए अपने दोष को पता लगाने की भी जरूरत नहीं है। भाद्रपद महीने का बुधवार द्वितीया तिथि के दिन इस पांच गेहूं के दाने वाला उपाय को आप लोगों को कर लेना है। दोस्तों, अब हम समझते हैं इस वाले उपाय को। हमें तो सबसे पहली बात दोस्तों, हम समझते हैं कि यह पांच गेहूं के दाने वाला उपाय करना किसको है। तो देखिए, यहां पर सीधी सी बात है कि यह पांच गेहूं के दाने वाला जो उपाय है, यह किस लिए किया जा रहा है। यह मनोकामना को पूर्ण करने के लिए किया जा रहा है या आपके जीवन में जो दुख और परेशानियां हैं उनको दूर करने के लिए किया जा रहा है, या आपका कोई बड़ा काम है जो कि नहीं हो पा रहा है, आप उसके लिए उपाय को कर सकते हो। तो सीधी सी बात यह है कि आप अपनी किसी भी प्रकार की मनोकामना के लिए इस वाले उपाय को कर सकते हो। तो यह उपाय वह व्यक्ति कर सकता है जिस व्यक्ति को अपनी किसी भी प्रकार की मनोकामना भगवान गणेश जी से पूर्ण करवानी हो। और यदि कोई भी माताएं बहनें जो है अपने घर की सुख और शांति के लिए, घर में धन समृद्धि को बढ़ाने के लिए वाला उपाय करना चाहती है, तो घर की जो बड़ी माताएं बहन होंगी वह इस पांच गेहूं के दाने वाला उपाय को खास रूप से करें, क्योंकि माताएं बहनें घर की लक्ष्मी होती है।
और जब घर की लक्ष्मी कोई खास उपाय करती है तो उसका फल ही बहुत जल्दी मिल जाता है और बहुत बड़ा होकर मिलता है। अन्यथा इस उपाय को कोई भी व्यक्ति कर सकता है, चाहे वह बड़ा हो, चाहे वह छोटा हो, चाहे वह बच्चा हो। जिस व्यक्ति को यह पांच गेहूं के दाने वाला उपाय समझ आ गया, वह इस पांच गेहूं के दाने वाला उपाय को बुधवार द्वितीय तिथि के दिन जरूर करे, क्योंकि उसको इस उपाय को फल बहुत ही जल्दी मिल जाएगा, क्योंकि बुधवार द्वितीय तिथि के दिन भगवान गणेश जी बहुत आसानी से प्रसन्न हो जाते हैं। तो आइए अब हम समझते हैं कि इस पांच गेहूं के दाने वाला उपाय को आपको करना कैसे है और इस उपाय को करने का जो समय है वह क्या है। तो देखिए, इस 21 अगस्त 2024 भाद्रपद महीने बुधवार द्वितीय तिथि के दिन किए जाने वाले यह पांच गेहूं के दाने वाला जो उपाय है, यह मुख्य रूप से सुबह के समय होगा। किस समय होगा? सुबह के समय होगा। आपको कोशिश यही करनी है कि सुबह के समय हम इस पांच गेहूं के दाने वाला उपाय को कर लें। पर किसी कारणवश यदि आप सुबह इस उपाय को ना कर पाओ, आपको कहीं काम से जाना हो या किसी और काम की वजह से आप उपाय को ना कर पाओ, तो आपके पास फिर दूसरा मौका रहेगा जो कि शाम के समय का रहेगा, प्रदोष काल का रहेगा। अब भाई प्रदोष काल का समय भी एक बहुत ही लोगों के मन में प्रश्न बन जाता है कि भाई यह समय होता कब है, कितने बजे से लेकर कितने बजे यह समय होता है, ताकि हमें उपाय के लिए जो है करने का समय पता लग जाए, तो हम आपको बता दें। प्रदोष काल का जो एक समय होता है, शाम का समय वो होता है शाम के छह बजे से लेकर शाम के सात बजे के बीच का। इस समय के बीच में आप उपाय को करेंगे तो आपको उस उपाय का जरूर फल मिलेगा। तो शाम के छह से लेकर शाम के सात बजे के बीच में आप लोग इस पांच गेहूं के दाने वाला उपाय को कर सकते हो। तो भैया बहुत सारे लोग यहां पर यह प्रश्न भी जरूर करेंगे कि भाई हम तो नौकरी पर जाते हैं, हम अपनी ड्यूटी पर जाते हैं और आने में हमें देर हो जाती है, तो उस जगह पर हमें क्या करना चाहिए? तो देखिए, उन लोगों को भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। यदि आप लोग इस उपाय को शाम के समय प्रदोष काल में कर रहे हैं और यदि आप आने में देरी भी हो जाती है, आप आपको आने में सात बजे तक आप नहीं पहुंच पाते हो, तो भाई आप सात या रात आठ बजे तक भी यदि उपाय को करोगे तो भी चल जाएगा। और यदि इससे भी थोड़ा देर हो जाती तो भी आप उपाय को कर सकते हो, क्योंकि 21 अगस्त 2024 भाद्रपद महीने का बुधवार द्वितीय तिथि का दिन है। यह दिन बहुत ही कम आता है पूरे साल भर में, इसलिए जब आपको मक्का मिल जाए, जब आप इस उपाय को जरूर कर लेना। कोई भी उपाय हो आप कभी भी कर सकते हो। बुधवार द्वितीय के दिन बस कोशिश करना कि समय के थोड़ा मतलब अंतर्गत ही कर लो, पर किसी कारणवश यदि न कर पाओ तो फिर आप थोड़ा देरी से भी कर सकते हो, आपको उपाय का फल जरूर मिलेगा।
देखिए दोस्तों, बुधवार का जो दिन है वह भगवान गणेश को समर्पित होता है और इस दिन द्वितीय तिथि पड़ने के कारण इसका महत्व और अधिक बढ़ जाता है। देखिए, आज के जो तीनों ही उपाय है, पूज्य गुरुदेव pandit pradeep ji Mishra की कथा को सुनकर के और समझ करके आपको समझाने का पूरा प्रयास करेंगे, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में श्री शिवाय नमस्तु भयंकर या फिर ओम नमः शिवाय जरूर लिखें। देखिए, पहला उपाय खासकर यह जो उपाय है आपकी समस्त प्रकार की मनोकामना हो कि पूर्ति के लिए होने वाला है। आपकी किसी भी प्रकार की मनोकामना है, बुद्धि ज्ञान और विवेक से जुड़ी हुई व्यापार में वृद्धि के लिए घर से जो विघ्न है वह दूर हो जाए, घर से जो सारे संकट है वह दूर हो जाए। जीवन में किसी भी प्रकार की परिस्थिति आ चुकी है, चाहे जीवन में किसी भी प्रकार का कोर्ट केस चल रहा हो, यानी कि जीवन की समस्त समस्याओं को दूर करने के लिए आपको यह उपाय करना है। देखिए, यह जो उपाय है आपको केवल और केवल पांच गेहूं के दानों से करना होगा। इसी के साथ में आपको एक तांबे के पात्र के अंदर शुद्ध जल लेना होगा। देखिए, सब पहले तो आपके पास जो गेहूं के दाने हैं इन्हें आपको थोड़ा सा गीला कर लेना है। आपने जो गेहूं के दाने लिए हैं वह कहीं से भी खंडित नहीं होने चाहिए। इस बात का आपको खासकर ध्यान रखना है। देखिए, यह जो उपाय है इसे भी आप सुबह से लेकर के शाम तक किसी भी समय में कर सकते हैं। देखिए, सबसे पहले तो आपके पास जो चार गेहूं के दाने हैं इन्हें आपको शिवलिंग पर, जहां श्री गणेश जी का स्थान होता है, वहां पर आपको यह चारों गेहूं के दाने एक साथ कर देने हैं। श्री गणेशाय नमः या फिर ओम गण गण पतय नमः, इस मंत्र का जाप करते हुए। अब दोस्तों, अभी भी आपके पास एक गेहूं का दाना और बचा हुआ है तो इसे भी आपको उस जल के पात्र के अंदर डाल देना है और इसके पश्चात आपको इस जल से भगवान शिवा के शिवलिंग का अभिषेक करना होगा। श्री शिवाय इस मंत्र का जाप करते हुए जल को समर्पित करते समय आपको महादेव से प्रार्थना करनी है कि घर में बुद्धि ज्ञान और विवेक, साथ ही साथ ऐश्वर्य कीर्ति की प्राप्ति हो। यदि आपका बच्चा अच्छे से बात नहीं करता है, पढ़ाई लिखाई नहीं करता है, तब भी आपको यह उपाय करना चाहिए। यदि आपके घर में आपके पति का व्यापार अच्छे से नहीं चल पा रहा है, तब भी आप यह उपाय कर सकते हैं। अब दोस्तों, हम जान लेते हैं दूसरे खास उपाय के बारे में। देखिए, इस उपाय के लिए आपको मात्र एक मुट्ठी में थोड़े से हरे मूंग लेने हैं। मात्र इन तीन जगहों पर आपको थोड़े थोड़े हरे मूंग डाल देने हैं। जो भी समस्या होगी वह निश्चित ही दूर होगी। विघ्नता गणेश की कृपा से आपके जीवन की जो भी समस्याएं हैं वह सभी समाप्त होने वाली है। तो देखिए, आपको एक मुट्ठी के अंदर हरे मूंग लेने हैं। हरे मूंग आप 21 एक सौ आठ कितने भी ले सकते हैं। गुरुजी ने इसकी कोई भी निश्चित संख्या नहीं बताई है, केवल आपको एक मुट्ठी हरे मूंग लेने हैं। देखिए, हरे मूंग जो है आपको सुख नहीं लेने हैं, यानी कि आपको थोड़े से इन हरे मूंग को गिलाकर लेना है। इसके पश्चात आपको एक मुट्ठी के अंदर हरे मूंग लेने हैं। अब देखिए, इस उपाय को आपको बहुत ही ध्यान से समझना है। आपके जीवन में जो भी समस्या चल रही है, संकट चल रहे हैं, उन्हें दूर करने की कामना करते हुए सबसे पहले तो ये जो हरे मूंग की मुट्ठी है, इसे आपको भगवान शिव के मंदिर में लेकर के पहुंचना है। अब देखिए, ये जो हरे मूंग की मुट्ठी है, इसे सबसे पहले तो आपको भगवान शिवा के शिवलिंग से स्पर्श करवानी है। तो आपको सबसे पहले तो अपनी जो मुट्ठी है इस शिवलिंग से स्पर्श करानी है और इसके पश्चात आपको थोड़े से हरे मूंग शिवलिंग पर अर्पित कर देने हैं। अब देखिए, इसी मुट्ठी में आपको थोड़े से हरे मूंग बचाना है और इस मुट्ठी को आपको शिवलिंग के सामने जो नंदी महाराज होते हैं वहां पर लेकर के जाना है। अब देखिए, नंदी जी का जो पैर उठा हुआ होता है वहां पर भी आपको इस मुट्ठी को स्पर्श करवाना है और आपकी जो भी खास मनोकामना है उसे आपको बोल देना है। आपके जीवन में जो भी संकट चल रहे हैं उन्हें दूर करने की आपको प्रार्थना कर लेनी है और नंदी जी के सीधे पैर से आपको अपनी मुट्ठी को स्पर्श करवा करके थोड़े से हर मूंग आपको वहां पर भी अर्पित कर देने हैं। अब इसी मुट्ठी के अंदर आपको अभी भी थोड़े से हरे मूंग और बचाने हैं, यानी कि आपने दो जगहों पर थोड़े थोड़े हरे मूंग समर्पित कर दिए हैं। अब इसी मुट्ठी को लेकर के आपको पहुंचना है आपके पास जो भी बेलपत्र का वृक्ष है वहां पर। अब देखिए, बेलपत्र के वृक्ष के वहां पर आपकी उस मुट्ठी के अंदर जितने भी हरे मूंग बचे हुए थे उन सभी को आपको बेलपत्र के वृक्ष के नीचे ही समर्पित कर देने हैं और आपकी जो भी मनोकामना है वह परिपूर्ण हो जाए। साथ ही साथ जीवन से जो भी आपकी समस्या है वह सभी दूर हो जाए, ऐसे आपको कामना करनी है। यानी कि आपको तीन जगहों पर जाना है और तीनों जगहों पर आपको जो खास मनोकामना है, जो भी समस्या है, उन्हें दूर करने की प्रार्थना करनी है और तीनों ही जगह आपको थोड़े थोड़े हरे मूंग समर्पित कर देने हैं। बस इतना सा उपाय करना है। आपको इस बुधवार की द्वितीय तिथि पर आपकी जो भी समस्या होगी वह निश्चित ही समाप्त होगी। तो इस प्रकार से आपको यह उपाय करना है। अब दोस्तों, हम जान लेते हैं तीसरे खास और चमत्कारिक उपाय के बारे में। देखिए, इस उपाय को करने के लिए मात्र आपको सात हरे मूंग के दाने लेने हैं। हरे मूंग को लेते समय ध्यान रखिए कि यह कहीं से भी टूटे हुए खंडित नहीं होने चाहिए। इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। इसी के साथ में आपको एक तांबे के पात्र के अंदर शुद्ध जल लेना होगा। अपने घर से देखिए, यह जो उपाय है खासकर बुद्धि, ज्ञान और विवेक की प्राप्ति के लिए है।
यदि आप चाहते हैं कि जो आपके बच्चे हैं वह बुद्धिमान बने, ज्ञानवान बने, गुणवान बने, उनका हमेशा सभी कार्यों को करने में मन लगे, तो आपको यह उपाय करना है। देखिए, ये जो उपाय है सुबह से लेकर के शाम तक किसी भी समय में कर सकते हैं। देखिए, सबसे पहले तो आपको इन हरे मूंग को थोड़ा सा गिला कर लेना है। अब आपके पास जो सात हरे मूंग है, इनमें से आपको चार हरे मूंग के दाने अलग कर लेने हैं। यानी कि आपको चार हरे मूंग के दाने अपने सीधे हाथ में रखना है और आपको श्री गणेशा नमः या फिर ए यू एम गण गणपते नमः इस मंत्र का जाप करते हुए यह जो चार हरे मूंग के दाने हैं, इन्हें आपको भगवान शिवा के शिवलिंग के जहां गणेश जी का स्थान होता है वहां पर आपको अर्पित कर देने हैं। अब देखिए दोस्तों, चार हरे मूंग के दाने इस प्रकार से अर्पित करने के पश्चात अभी भी आपके पास तीन हरे मूंग के दाने और बचे हुए हैं। तो इनमें से जो पहला हरा मूंग है, इसे आपको शिवलिंग पर जहां माता चौक सुंदर का स्थान होता है वहां पर आपको अर्पित करना है। फिर एक हरा मूंग का दाना आपको शिवलिंग के सामने जो नंदी होते हैं और उनका जो पैर उठा हुआ होता है वहां पर आपको हरा मूंग समर्पित कर देना है। अब देखिए, आपके पास जो सातवां और अंतिम हरा मूंग बचा हुआ है, इसे समर्पित करने से पहले सबसे पहले तो आपके पास जो जल का पात्र है, इसमें से थोड़ा सा जल श्री गणेशा जी वाले स्थान पर आपको समर्पित करना है। फिर थोड़ा सा जल आपको श्री कार्तिकेया जी वाले स्थान पर अर्पित करना होगा। फिर थोड़ा सा जल आपको माता अशोक सुंदरी वाले स्थान पर करना होगा। फिर आपको मां पार्वती के हस्तकमल यानी कि कटी वाले भाग पर भी थोड़ा सा जल अर्पित कर देना है। अब देखिए, अंत में आपको उस पात्र के अंदर थोड़ा सा जल और बचा लेना है और इस जल में आपको जो आपने सातवां और अंतिम हरा मूंग बचाया हुआ था, इसे आपको उसी पात्र के अंदर डाल देना है। और यह जो हरे मूंग युक्त जल है, इसे आपको भगवान शिवा के शिवलिंग पर ही धीरे धीरे अर्पित कर देना। इस मंत्र का जाप करते हुए जल को समर्पित करते समय आपको लगातार श्री या फिर इस मंत्र का लगातार जाप करते रहना है। जल को समर्पित करते समय आपको यही प्रार्थना करनी है कि मेरे जीवन में ये जो समस्या चल रही है, इन सभी का अंत करें। हमारे घर में बुद्धि ज्ञान और विवेक की प्राप्ति हो, ऐसी कामना करते हुए यह जो उपाय है आपको इस बुधवार की तिथि पर कर लेना है। भाद्रपद माह के पहले बुधवार के दिन पीपल के पानी की बिंदी वाले उपाय को आप लोगों को कर लेना है, क्योंकि इसी एकमात्र उपाय को करने से आपके पूरे घर परिवार में सुख और शांति हो जाएगी। आपके घर में अच्छे अच्छे काम लगेंगे। आपकी जो भी मनोकामना होगी वह भी धीरे धीरे करके पूरी होना शुरू हो जाएगी। दोस्तों, अब इस उपाय को करने का समय है, यह भी आप लोग जान लीजिए। देखिए, इस सात लौटे जल वाले उपाय को करने का जो समय है वो सीधी सी बात है।
सुबह का समय है, प्रातः काल का समय है। वैसे दोस्तों, भाद्रपद माह के पहले बुधवार के दिन का जो समय होता है, पूरे दिन मंद खुले रहते हैं। पूरे दिन आप लोग उपायों को भी कर सकते हो, इसमें कोई दिक्कत बात नहीं है, जरूरी नहीं है आप इस उपाय को सुबह के समय ही करो। सुबह के समय किसी कारणवश यदि ना भी कर पाओ तो भाई साहब आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, एक दो बजे तक भी यदि आप उपाय को करोगे ना तो भी आपको इस उपाय को करने का फल मिल जाएगा। क्योंकि भाद्रपद माह के पहले बुधवार के दिन भगवान शिव जी पूरे दिन अपने मंदिर में बैठे रहते हैं कि कौन भक्त आएगा, कौन हमारे हमको प्रसन्न करेगा और हम कब उसकी मनोकामना पूर्ण करेंगे। दोस्तों, इस दिन भगवान शिव जी इतना कुछ प्रदान करते हैं जितने की हम कभी कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। इसीलिए आप लोगों को इस मौके को तो अपने हाथ से नहीं जाने देना चाहिए। तो अब हम समझते हैं दोस्तों, ये सात लौटे जल वाला उपाय आखिर आप लोगों को करना कैसे है। देखिए, विशेष रूप से इस उपाय को आप भाद्रपद माह के पहले बुधवार सुबह सुबह कर लो, पर किसी कारणवश ना कर पाओ तो फिर थोड़ी लेट भी हो, है ना। और पहली मुख्य कोशिश आपकी यही होनी चाहिए कि घर की जो माता बहन होती है उनमें से कोई एक यह वाला उपाय करें। मतलब कि यदि माता बहन उपस्थित ना भी हो तो भाई उस स्थान पर फिर घर का कोई बड़ा जो पुरुष हो, भाई वह भी इस उपाय को कर सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पर घर के सभी सदस्यों को इस वाले उपाय को करने की जरूरत नहीं है। घर का कोई एक मुख्य सदस्य भी इस उपाय को करेगा तो उस इस उपाय को करने का फल उसके पूरे घर परिवार को जरूर मिल जाएगा। देखिए, लौटे जल वाला उपाय है तो सीधी सी बात है कि इसमें हमें सात लौटे जल की तो आवश्यकता पड़ेगी ही पड़ेगी। अब ये सात लौटे जल हम लोगों को मिलेगा कहां से, हम लोगों को लेना कहां से, और इसके साथ में और कौन सी चीज है जो कि हमें उपाय में यहां पर काम आने वाली है। तो देखिए, सुबह के समय ही आप लोगों को जो है यह उपाय की तैयारी भी करनी कर लेनी है। सबसे पहली चीज दोस्तों, इस उपाय में आप लोग को साथ लौटे जल के साथ में एक बेलपत्र की भी आवश्यकता होगी। मात्र एक ही बेलपत्र की आवश्यकता होगी, इससे ज्यादा बेलपत्र की आवश्यकता नहीं होगी। यदि आपका यह प्रश्न आता है कि भाई हमारे पास बेलपत्र नहीं है तो क्या करें, इसका जवाब हम आपको वीडियो के एंड में देंगे, इसलिए वीडियो को पूरा ध्यान से जरूर सुननी है। तो देखिए, सबसे पहला काम आप लोगों का क्या रहेगा कि आपको यहां पर सात लौटा जल तैयार करना है। यहीं पर लोगों के मन में बहुत सारे प्रश्न आएंगे कि ये सात लो जल आखिर हम तैयार कैसे करेंगे, क्या हमें सात लौटा जल अलग अलग लेकर जाना है या एक साथ लेकर जाना है। तो देखिए, आपको सात लौटे अलग से लेकर जाने की कोई जरूरत नहीं है। आपको अपने साथ में बस एक बाल्टी रखनी है और जरूरी नहीं है कि ये वाला जो जल है ये आप अपने घर के परिंदे से ले, क्योंकि परिंदे में हो सकता है कि भाई कितना ज्यादा जल ना हो, यदि आपके घर के परिंदे में इतना ज्यादा जल, तो भाई आप अपने घर के परिंदे से ही जो है मतलब इस वाले जल को ले, इस वाले उपाय को करने के लिए। और यदि नहीं है तो फिर भाई आप किसी हैंड पंप से भी इस वाले जल को ले सकते हैं, या आपके घर में यदि कोई बोरिंग वगैरह है तो भी वहां से भी आप लोग इस जल को ले सकते हैं। तो इस सात लोटे जल वाले उपाय को करने के लिए आप लोगों को जो सात लोटा जल लेना है वो एक बाल्टी में भर लेना, जिसके अंदर सात लोटा जल आ जाए। आपको अपने साथ में रखना एक ही लोटा है, बस अपनी बाल्टी के अंदर उतना जल भर लेना है कि भाई उस बाल्टी के अंदर सात लोटा जल आ जाए, है ना। तो भाई उस बाल्टी के अंदर या जो भी आपके पास पात्र हो जिसके अंदर सात लोटा जल बन जाए, आपको अपने उस पात्र के अंदर जल भर लेना है। और चाहो अपने साथ में एक खाली लोटा रख लो, चाहो तो उसे भरकर भी रख सकते हो, पर खाली रखोगे तो भी दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि अपने साथ में जल लेकर जा रहे हो, है ना। तो अपने साथ में एक लोटा रख लेना और जो है सात लोटा जल जिसके जिस पात्र के अंदर अभी आपने रखा है उसे तैयार करके रख लेना। इसके साथ में दोस्तों एक बेलपत्र आप लोगों को जरूर रख लेनी है। देखो मंदिर में आप लोगों को बहुत आसानी से मिल जाएंगे, इसलिए ये बहाना बिल्कुल भी नहीं चलेगा कि भाई बेलपत्र ना मिले तो क्या करें। हम आपको आखिरी में बताएंगे, पर कोशिश आप यही करना कि आप लोग पहले बेलपत्र ढूंढने की पूरी कोशिश कर लो, आपको बेलपत्र मिल जाए इस उपाय को करने के लिए। और चाहिए भी कितनी बेलपत्र, मात्र एक ही बेलपत्र चाहिए और ज्यादा नहीं चाहिए। तो एक बेलपत्र और अपना साथ लौटा जल्द तैयार करके आपको प्रातःकाल सुबह सुबह स्नान करके शुद्ध होकर शुद्धता का विशेष रूप से ध्यान रखना उपाय को करते समय, और पहुंच जाना अपने घर के पास में जो भी शिव देर हो, शिवालय हो, शिवलिंग विराजित रहेगी तो शिवजी के मंदिर में भीड़ भी रहेगी, तो इसलिए कोशिश करना जल्दी से जल्दी उपाय कर लो ताकि मंदिर में भीड़ ना रहे और आप आराम से मनोर मतलब अच्छे से आनंदमय होकर जो है इस वाले उपाय को कर सको। तो भाई सबसे पहले तो आपको भगवान शिवजी के मंदिर के अंदर प्रवेश करना है, भगवान शिव जी के दर्शन करना है, उनसे निवेदन करना है, विनती करना है और सबसे पहले जाकर दोस्तों आप लोगों को अपना ये का उपाय कर लेना है। जरूरी नहीं है कि भाई आप सिर्फ उपाय की सामग्री के लिए लेकर जाओ, आप अपने साथ में इस पवित्र दिन जो भी आप भगवान।